नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है विकरम और स्वागत है आपका मारे यूटूब चैनल लेर्न टेक्निकल में फिर से लेके हैं दोस्तों नहीं जो आपकी इंफोर्मेशन ये रूप्रीट में दोस्तों आ रही है सभी भारतिय अप इंडिया की किसी भी स्टेट किसी भी सीटी से आते हैं तो यहाँ पे अवेधन कर सकते हैं अवेधन करने का डिरेट लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूगा और वहीं पे लिंक दे दूगा नोटिकेशन का नोटिकेशन को रीड करिए और अप्लाई कर दीजिए इन पोस्ट के लिए बात करते हैं दोस्तों कौन-कौन सी पोस्टों के लिए अवेधन मागेगे तो यहाँ पर सुप्रिटेंडेंट जूनिर असिस्टेंट, सीनिर असिस्टेंस, टैनोग्राफर, सीनिर स्टैनोग्राफर, टेकनिकल असिस्टेंट उसके बाद जो हे वो अगर बात करें टेक्निशियन की पोस्टों के लिए यह senior recognition की post गिर इन सब इक लिए recruitment है तो यहाँ पर अच्छी बात ही है दोस्तों कि आपको great pay के साथ salary बिलेगी तो salary आपको इसमें अच्छी खासी मिलने वाली है total number of post दोस्तों जो है वो 106 है तो इतनी कम number of vacancies भी नहीं है तो अगर आप apply करना चाहते हैं तो कर सकते हैं direct recruitment में भी काफी सारी वो vacancies है तो यहाँ पर दूस्तों बात करते हैं सबसे पहले application fees की तो सबसे पहले SC, ST, PWD और woman candidate इनके लिए किसी भी तरह की fees नहीं रखी गई या आप free में आवेधन कर सकते हैं बाकि अगर आप undeserved से आते हैं OBC से आते हैं तो 500 पे की fees जो है आपको pay करनी है जो की non refundable होगी बात करते है apply online की तो यहाँ पर वैसे link दे रखें direct link अलग से मैं आपको description box में दे तूँगा 2019 से आवेधन शुरू हो चुके हैं 2019 तक आवेधन चलेंगे इसी के बीच में आपको अवेधन करना है जादा टाइम नहीं है तो जल से जल्द अवेधन कीजेगा बात करते दोस्तों अभी detail में कि किस-किस post के लिए क्या-क्या eligibility criteria मागा गए तो superintendent की post के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर salary basic मिल जाएगी 24,800 साथ में grade पे रहेगा 4,200 का maximum major limit 30 साल रखी गई है अगर आपने किसी भी स्टीम में bachelor degree करी हुई है आप अवेधन कर सकते हैं अगर आपने master degree करी हुए तो भी अवेधन जेवो कर सकते हैं साथ में computer की जानकारी होना अनिवारे है junior assistant की post के लिए दोस्तों एक group C की पोस्ट रहने वाली है इसमें आपको जो ग्रेट पे के साथ 20,000 दोस्तों जेवो salary मिल जाएगी maximum major limit 27 साल इसमें 10 plus 2 दोस्तों मांगी गई है 35 word per minute की speed होनी चाहिए computer की जानकारी है आप एदन कर सकते हैं senior assistant की post के लिए दोस्तों यहाँ पे group C की post है maximum major limit 33 यह रखी गई है अगर आपकी यह 18 से 33 साल के बीच में आती है आप एदन कर सकते है 10 plus 2 मांगा गया है साथ में typing speed अच्छी होनी चाहिए stenographer की post के लिए भी दोस्तों आपको same salary मिल जाहेगी maximum major limit 27 साल 10 plus 2 मांगी गई है साथ में 80 word per minute की जो यह वो stenography में speed होनी चाहिए आवेदन कर सकते है senior stenographer की post के लिए भी दोस्तों same eligibility criteria है बस maximum age limit जो यह वो 33 यह रखती गई है यहाँ अगर आपने 10 plus 2 करी होई है तो आप आवेदन कर सकते हैं technical assistant के लिए दोस्तों यहाँ अगर आपने BE, BTEC, MCA करी होई relevant field में तो आवेदन कर सकते हैं बागी इसकी detail में जानकारी इसी notification में मिल जाएगी notification का link description में मिल जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपने diploma करा हुए engineering का relevant field में तो भी आप आवेदन कर सकते हैं या first class special degree करी हुए science में या master degree science में करी हुए तो भी आप आवेदन कर सकते हैं बात करते हैं दोस्तों junior और junior की post के लिए यहाँ पे BE, BTEC करी हुए अगर आपने civil मे, electrical में या diploma करा हुए civil electrical में तो आप आवेदन कर सकते हैं बाकी जदा चान करने के लिए notification जरूर चेक कीजेगा और उसके साथ ही दोस्तों आगे बढ़ते तो technician की post के लिए यहाँ पे दोस्तों जो है वो group C की post आने वाली है 27 साल maximum major limit है 10 plus जो मागी गई है 60% marks के साथ आवेदन कर सकते हैं बाकी अगर आपने आईटाई भी करी हुई आईटाई वाले भी यहाँ पे रुकूरीटमेंट में आवेदन कर सकते हैं बात करतें दोस्तों senior technician की post के लिए तो यहाँ पे 33 साल maximum major limit रखी गी है grade pay के साथ salary मिलेगी group C की यह post है इसमें भी 10 plus 2 मागा गया है और अगर आईटाई है तो भी आवेदन कर सकते हैं बाकी 10 plus 2 60% marks के साथ अकेले आवेदन कर सकते हैं साथ में science subject वो होना चाहिए अगर science में करी हुई है बाकी जादा जानकारी के लिए आप जो है वो notification रीड करिएगा तो यही सब कुछ दोस्तों लिखाएगा नोटिफकेशन में अप्लाई करना चाहते कर सकते हैं अच्छी opportunity है फ्रैशस के लिए recruitment है लिंक आपको description में मिल जाएगे तो थेंक्यू बरी मच दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आशागरतों का आप वीडियो पसंद आई होगी समझ आई होगी वीडियो से related कुछ पूछना चाहते हैं तो comment section में पूछ सकते हैं चैनल को subscribe करें मिलते हैं next video में